जब भी भारत के रहस्यमई मंदिरों की बात आती है तो चाहे वह न्यूस चैनल हो या है वीडियो क्रेटर वह पूरी में इस्तित जगणात मंदिर के बारे में वीडियो जरूर बनाते हैं। पूरी में इस्तित एक पराचीन मंदिर है जो हो सदियों से ना जाने कितने ही रहस्य को अपने अंदर समेटे हुए है। आज तक इस मंदिर के राज को कोई समझ नहीं पाया है। लोग जितना इस रहस्य को समझने की कोशिश करते हैं वह ब्रहमित हो जाते हैं। दोस्तों आज हम आपको इस के बारे में कुछ ऐसी बाते बताएंगे जिसे सुनकर आपके भी मन में एक बार अपने जीवन काल में इस मंदिर के दर्शन करने की इच्छा जरूर आएगी। अगर आप नास्तिक भी हुए फिर भी आपको यह मंदिर रहस्य की दर्श्टी कोण से आकर्शिच जरूर करेगा। तो चलिए इस मंदिर की वीडियो शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि इस मंदिर में भी कौन से रहस्य हैं जो आधूनिक वैग्यानिक की सोच और समस्य भी परे हैं। यहां हर साल लाखुष रधालू पूरी दुनिया से भगवान के दर्शन के लिए आते हैं। नहीं लगा पाए और यह एक रहस्य ही बना हुआ है। आठ सो साल से भी जादा पूराने इस पवित्र मंदिर में आज भी कहीं ऐसे रहस्य हैं। जिसका जवाब वैग्यानिक भी नहीं खोच पाए हैं। कहते हैं भगवान की लिला अपरम पार है। वह चाहे तो राजा को भिकारी और भिकारी को राजा बना देता है। सिर्फ दर्शन मात्र से यहां मन की हर मुराद पूरी हो जाती है। पूरी के उसी भगवान जगनात मंदिर में आज भी कहीं ऐसी रहस्य हैं। जिनका जवाब बड़े से बड़े वैग्यानिक आज तक नहीं खोच पाए हैं। भगवान हैं और वहें चमतकार करते हैं। यह सब बाते विश्वास की हैं। कहते हैं कि भगवान पर विश्वास करके देखो जिन्दगी से जुड़े हर सवाल का जवाब ना मिल जाये तो कहना। भगवान तो आपके हर सवाल का जवाब दे देता है लेकिन उडिसा के परसिद भगवान जगनात पुरी के मंदिर में आज भी ऐसे कई सवाल है जिनका जवाब किसी वेग्यानिक तक को नहीं मिल पाया है और वहे आस्त खोजी कर रहे हैं जगनात मंदिर का सबसे बड़ा रहसी है कि इसके सिखर पर इस्ती जंडा हमेशा हवा के विप्री दिसा में लहराता है वैसे आम तोर पर दिन के समय हवा समुदर से धरती की तरफ चलती है और शाम को धरती से समुदर की तरफ लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि यह प्रक में खड़े देखने पर ऐसा लगता है कि चक्रकामू आपकी ही तरफ है इसी तरह और एक रहसी यह है कि मंदिर के सिखर पर चाया हमेशा अद्रस्च ही रहती है उसे जमीन पर कभी कोई नहीं देख पाता कहते हैं कि इस मंदिर के अंदर समुदर की लहरों की आवाज किसी क भी नहीं सुनाई देती जबकि समुदर पास में ही है लेकिन आप जैसे ही मंदिर में एक कदम बाहर निकालते हैं वैसे ही समुदर की लहरों की आवाज इस पर चुनाई देने लगती है वाके ही यह किसी आश्चेरे से कम नहीं है आम तोर पर मंदिर के उपर पक्षी पुजरता सिर्फ यही नहीं मंदिर के उपर हवाई जाज भी कभी नहीं उड़ता इसलिए इसको फ्लाइंग जोन भी कहा जाता है इस मंदिर की रसोई भी सबको हैरान कर देती है दरसल यह भक्तों के लिए परसाद पकाने के लिए साथ बरतन एक के उपर एक रखे जाते हैं इसके अलावा यह भी कहा जाता है कि यहां हर दिन बनने वाला परसाद भक्तों के बीच कभी कम नहीं पड़ता चाहे 10 से 20 हजार लोग आजाए चाहे लोखों लोग सबको परसाद मिलता ही है लेकिन वैसे ही मंदिर का द्वार बंद हो जाता है वैसे ही यहां के परसाद समा सुपध्रा के साथ विराजमान मानते हैं कि भगवान जगनात के दर्शन करनी से ही सारी मनोकामनाय पूर्ण हो जाती है और सारे पाप धूल जाते हैं जगनात पूरी एक रहस्यमई मंदिर है जिसका रहस्य आज तक वैज्यानिक भी पता नहीं लगा पाए और आज भी इसे में लगे हुए हैं क्यों वहाँ इतने रहस्य होते हैं यह भी आज एक रहस्य ही बना हुआ है तो दोस्तों आप लोगों को यह रोचक जानकारी कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं और आप लोग अगर हमारे चैनल पे नहीं हो तमारे चैनल को लाइक करें शेर दूर करेंगे हर हर महादेव आप सभी का दिल से धन्यवाद थैंक्यू और हमें सपोर्ट करते रहें